Hello everyone, welcome back, welcome to Eye Caretaker. I am Doctor Deepak Thakur, consultant optometrist. जैसे कि पिछले वीडियो में हमने बताया था कि Low Vision Certificate में परसेंटेज किस अकॉर्डिंग दी जाती है, तो उसकी पूरी वीडियो मेरे चैनल के डिस्क्रिप्शन से आप जाके देख सकते हैं अगर आपने देखी नहीं है तो। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Low Vision Certificate कहाँ से बनता है, मतलब कहाँ हमें जाना होगा तो हमारा Low Vision Certificate बन जाएगा। तो Low Vision Certificate बनाने के लिए हमको अपने नियर बाई या तो डिस्ट्रिक्ट HOSPITAL, डिस्ट्रिक्ट जो गवर्नमेंट HOSPITAL होता है उनमें जाना होता है, या फिर सिविल HOSPITAL में हम जाके अपना Low Vision Certificate बना सकते हैं। तो Low Vision Certificate में बहुत सारे लोगों को अलग-अलग डाउट होते हैं कि कैसे बनेगा, क्या बनेगा, हमारा विज़न चश्मे के साथ कितना होना चाहिए, कैसे होना चाहिए। तो Low Vision Certificate के लिए जो आपका विज़न काउंट होता है वो वो होता है जो आपका चश्मा लगाने के बाद आता है। चश्मा लगाए बिना अगर आप अपना विज़न काउंट करते हैं तो वो आप गलत कर रहे हैं। चश्मा लगाने के बाद जो विज़न आता है फाइनल, वो होता है आपका Low Vision Certificate वाला विज़न। Low Vision Certificate में एक बात और ध्यान रखनी है आपको, उसमें दो ऑप्शन होते हैं, होता है टेम्परेरी डिसेबिलिटी, एक होता है परमानेंट डिसेबिलिटी। तो किसी किसी सर्टिफिकेट के अंदर टेम्परेरी डिसेबिलिटी लिख देते हैं, तो वो सर्टिफिकेट किसी किसी जगह लीगल पूरा नहीं होता अच्छे से, क्योंकि टेम्परेरी डिसेबिलिटी का मतलब होता है ये डिसेबिलिटी कुछ टाइम के लिए हो सकता है, हो, हो सकता है परमानेंट भी हो, मतलब इसमें 50-50 चांसेस होते हैं। तो अगर आप किसी मेडिकल में या फिर किसी गवर्नमेंट एग्जाम में टेम्परेरी वाला लगाते हैं तो हो सकता है वो रिजेक्ट होने के चांसेस हो। तो ये आप कंफर्म कर लें पहले ही कि आपका जो सर्टिफिकेट है उसके नीचे क्या लिखा है, टेम्परेरी लिखा है या फिर परमानेंट लिखा है। तो और कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना। Thank you for watching my video, please like and subscribe.